महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव की सुगबुगाहट तेज है और इसी बीच बड़ा अपडेट यहां पर आ रहा है महाराष्ट्र से। महाराष्ट्र में महाविकास अगाड़ी यानी कि एमवीए के साथ हाथ मिलाना चाहती है AIMIM यानी कि ऑल India मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी। वो ओवैसी जिनको ये विपक्षी दल कहते थे कि ये तो BJP ने छोड़ा हुआ है ओवैसी को, ये तो BJP की बी टीम है। कभी aam aadmi party को भी कहते थे BJP की बी टीम है, aam aadmi party Congress को कहती थी BJP की बी टीम है। बाद में क्या हुआ लोकसभा चुनाव में सबने देखा, ये सभी जो है वो एक साथ हो गए थे। और अब एमवीए जिसमें पहले से ही Congress है, शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे है, एनसीपी का शरद पवार जो फ्रैक्शन है वो उसमें शामिल है। अब इसमें AIMIM जो है वो भी जुड़ना चाहती है। और लक्ष्य क्या बताया है? लक्ष्य यहां पर बताया है, पूर्व सांसद ने कहा है कि हमें साथ लेकर चलेंगे तो फायदा होगा क्योंकि BJP को हराना ही हमारा लक्ष्य है। देखिए, पांच साल कोई कुछ भी कहे, कुछ भी स्टेटमेंट देता रहे, लेकिन जब चुनाव आते हैं, चुनाव में जो समीकरण बनते हैं और चुनावी जो यहां पर बयानबाजी होती है, चुनाव में कौन किसके साथ है, ये असल में दिखाता है कि आखिरकार किसकी विचारधारा क्या है, कौन किसके साथ खड़ा है, कौन किसको हराना चाहता है, किसके मन में क्या चल रहा है। और वैसे ही कुछ महाराष्ट्र में भी देखने को मिल रहा है। देखिए, बीते दिन अगर बात की जाए तो वक्फ बोर्ड को लेकर के वही स्टैंड देखने को मिला था उद्धव ठाकरे का, जो स्टैंड AIMIM का है कि वक्फ बोर्ड की संपत्ति को हाथ नहीं लगाने देंगे, किसी को इसको छूने नहीं देंगे, हम वहां मौजूद रहेंगे। और AIMIM सब जानते हैं उसके बारे में, वो तो पहले से ही उनका लगातार यही स्टैंड रहा है। तो इसीलिए यहां पर काफी ज्यादा चांसेस है कि ये एक साथ हो जाए। वैसे कहने को तो अलग थे एमआईएम जो है, पिछली बार दो सीटें आई थी उनकी कुल दो सौ अट्ठासी में से, लेकिन इस बार जो है वो यहां पर शामिल हो सकते हैं इसमें। और वैसे भी इनडायरेक्टली वैसे अप्रत्यक्ष रूप से तो विचारधारा अब इनकी मेल खा ही रही है। हालांकि बात अलग है, बाला साहब ठाकरे की जो विचारधारा थी उस विचारधारा से बिल्कुल विपरीत जाके उद्धव ठाकरे जो हैं वो Congress की गोद में बैठे हुए आजकल नजर आ रहे हैं। वक्फ बोर्ड के लिए उनको जो है बड़ा ऐसे प्यार उनका उमड़ उमड़ करके बाहर आ रहा है कि इसको कोई हाथ नहीं लगाना चाहिए। जिस वक्फ बोर्ड के लिए और जिस Congress के लिए बाला साहब ठाकरे क्या क्या कहा करते थे, जो शिवसेना के लिए कहते थे कि अगर Congress के साथ जाना पड़ा इससे अच्छा तो मैं भंग ही कर दूंगा इस शिवसेना को, लेकिन उद्धव ठाकरे अपने पॉलिटिकल फायदे के लिए, अपने जो है अपनी जो उनके सपने हैं, अपनी पर्सनल चाह के लिए आज कहीं ना कहीं उस पार्टी की विचारधारा जो है वो उन्होंने स्टेक पर लगाई है। और ये केवल आम लोग नहीं बोलते, उस पार्टी के कार्यकर्ता इस बारे में बात करते हैं। और इसी वजह से एकनाथ शिंदे जो है बड़ा फ्रैक्शन लेकर अलग हुए थे। और अभी मेन जो शिवसेना जो बाला साहब ठाकरे ने बनाई थी उसका सिंबल और पार्टी का नाम जो है वो एकनाथ शिंदे के पास ही है। और इसलिए उद्धव ठाकरे ने अलग से जो है यूबीटी यानी कि उद्धव बाला साहब ठाकरे शिवसेना करके जो है पार्टी बनाई थी।
बहरहाल, दरअसल AIMIM की ये खबरें जो आ रही हैं एमवीए के साथ गठबंधन की, इसमें राज्य इकाई के अध्यक्ष और पूर्व सांसद इम्तियाज जलील की तरफ से जो है ये प्रतिक्रिया आई है और उन्होंने कहा है कि हम भाजपा को हराना चाहते हैं, इसलिए एमवीए को साथ आने का प्रस्ताव दे रहे हैं, लेकिन ये उन पर निर्भर करेगा कि वह हमें गठबंधन में शामिल करते हैं या फिर नहीं करते हैं। क्योंकि देखिए, अब देखना होगा जब अगर AIMIM को साथ में लिया जाएगा तो कुछ सीट्स भी उनको देनी पड़ेंगी। दो सीटें पिछले चुनाव में जो 2019 में चुनाव हुआ था उसमें AIMIM जो है दो सीटों पर जीती भी थी, तो यकीनन इस बार वो चाहेगी कि 10 से 15 सीटें उसको मिले, 20 सीटें मिले। हालांकि अभी अगर आप देखेंगे महाविकास अघाड़ी को तो उनका अभी आपस में जो पुराना गठबंधन था वही अभी तक जो है अपने बीच की जितनी भी दिक्कतें हैं, जो कमियां हैं, उसको पूरा नहीं कर पाया है। संजय राउत कह रहे हैं कि आप CM का फेस बताइए, Congress चाह रही है कि CM फेस उनकी तरफ से हो और उद्धव ठाकरे तो चाह ही रहे हैं कि वो CM बने, शरद पवार फ्रैक्शन चाहेगा कि, हालांकि अभी थोड़ा सा उनका आ, कम है वहां पर बोलबाला, लेकिन शरद पवार फ्रैक्शन भी चाहेगा कि उनको भी जो है बड़ा पद वहां पर मिले। तो अभी आपसी खींचतान इतनी ज़्यादा है तो इसमें AIMIM को अगर एंट्री देंगे तो और भी ज़्यादा यहाँ पर जो है विरोधाभास इस गठबंधन के अंदर देखने को मिल सकता है। हालांकि चुनाव तक जो है अभी इंतज़ार करना होगा कि क्या स्थिति बनेगी, क्या इस्टेब्लिशमेंट वहां पर देखने को मिलेंगे। वहीं जलील ने आगे कहा कि अगर एमवीए पार्टियां हमें साथ लेकर चलती हैं उनके लिए फ़ायदेमंद होगा, अगर नहीं तो हम अकेले आगे बढ़ने के लिए भी तैयार हैं। अगर उन्हें लगता है कि हमारे पास कुछ ताकत है और वोट बैंक है तो वह हमारे साथ जो है ज़रूर आएँ, हमसे साथ आने को ज़रूर पूछेंगे। ये खुद कहा गया है इम्तियाज जलील की तरफ से, पूर्व में सांसद रहे हैं ऑल India मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के, इस समय राज्य इकाई के अध्यक्ष हैं। और ये भी उन्होंने कहा है कि भाजपा को हराने के लिए उद्धव ठाकरे से भी कोई समस्या उनको नहीं है। उन्होंने कहा भाजपा ने देश को नुकसान पहुंचाया है, इसलिए हम इन्हें किसी भी तरह सरकार से दूर रखना चाहते हैं, इसके लिए सब कुछ करने को तैयार हैं। देखिए, ये स्टेटमेंट्स तब आई हैं और उद्धव ठाकरे के लिए सॉफ्ट यहां पर इसलिए नजर आ रही है AIMIM, क्योंकि हाल ही में जो बयान दिया गया वक्फ बोर्ड को लेकर के, जिसका लगातार विरोध जो है हिंदू तबके से हुआ है उद्धव ठाकरे का, वो वक्फ को लेकर जो प्रेम उमड़ पड़ा उद्धव ठाकरे का, उसके बाद यहां पर AIMIM जो है वो सॉफ्ट यहां पर नजर आ रही है उद्धव बाला साहब ठाकरे के लिए। और ये होना ही था, उनको थोड़ा सा आगे जो है जाकर के उद्धव ठाकरे से इस बारे में बात करनी ही थी कि मिलकर के लड़ें और BJP को यहां पर हरा दें। बहरहाल अब यहां पर सियासी हलचल जो है वो काफी ज्यादा तेज हो चुकी है। दो सौ अट्ठासी कुल सीटें, पिछली बार का जो रिजल्ट था वो भी आपको बता दें, पिछली बार के रिजल्ट में BJP जो है सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी, अकेले ऐसी पार्टी जो ट्रिपल डिजिट में गई थी, दो सौ अट्ठासी में से एक सौ तीन सीटें जो है वो जीती थी। फिर अभी जो समीकरण है, क्योंकि चुनावों की घोषणा तो हुई नहीं है। चुनावों की घोषणा से पहले अभी जो फाइनल पार्टी स्टैंडिंग है वो भी मैं आपको बताना चाहूंगा। इस समय एनडीए में दो सौ अट्ठासी में से दो सौ एक विधायक जो हैं वो एनडीए के पास हैं, अपोजिशन के पास जो है सड़सठ विधायक हैं और वहीं अन्य पार्टियों की अगर बात की जाए तो अन्य में पांच अभी शामिल हैं। एनडीए की बात करें, BJP के पास एक सौ तीन सीटें, Shiv sena के पास सैंतीस, ऑब्वियसली जो एकनाथ शिंदे लीड कर रहे हैं। एनसीपी जो गुट है यहाँ पर, एनसीपी अब क्योंकि सिंबल मिल रहा है अजीत पवार को, उनतीस उनके विधायक हैं, अन्य बाईस हैं। कुल मिलाकर यह आंकड़ा हो गया दो सौ एक का। अपोजिशन को देखेंगे महाविकास अघाड़ी को, तो Congress के पास सैंतीस, Shiv sena यूबीटी यानी कि उद्धव बाला साहब ठाकरे के पास पंद्रह, एनसीपी शरद पवार फ्रैक्शन के पास तेरह, अन्य के खाते में दो, यानी कि कुल सड़सठ विधायक उनके पास हैं। अन्य पार्टियों में ऑल India मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के दो विधायक, समाजवादी पार्टी के दो विधायक, सीपीआईएम यानी कि Communist Party of India Marxist एक विधायक। नवंबर दो हज़ार चौबीस को खत्म हो रहा है BJP Shiv sena शिंदे गुट की सरकार का जो कार्यकाल है, छब्बीस नवंबर को जो है यहां पर कार्यकाल खत्म होने जा रहा है और अक्टूबर दो हज़ार चौबीस में जो है चुनाव हो सकते हैं। महाराष्ट्र की दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों पर जो दो हज़ार उन्नीस में चुनाव हुए थे उस, उस समय BJP एक सौ छह सीटें जीती थी, अभी BJP के पास यहाँ एक सौ तीन सीटें हैं। और दूसरी तरफ अब देखना होगा कि चुनावों का ऐलान कब होगा और यह भी माना जा रहा है कि महाराष्ट्र झारखंड का चुनाव एक साथ हो सकता है और उससे पहले भी कई चुनौतियां यहां पर सामने आई हैं। सीधे तौर पर राज ठाकरे ने भी ये हिदायत दे दी है उद्धव ठाकरे को, शरद पवार को कि अगर अब उनकी रैली को रोका गया या फिर उनके किसी भी कार्यकर्ता को अगर नुकसान पहुंचाया गया राज ठाकरे की एमएनएस को यानी कि महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना को, तो एक भी रैली जो है वो उद्धव ठाकरे और साथ ही साथ शरद पवार को पूरे महाराष्ट्र में नहीं करने देंगे। महाराष्ट्र में देखें तो कई सारी पार्टीज इस समय हो चुकी हैं और काफ़ी ज़्यादा इस बार चुनाव जो है वो दिलचस्प हो चुका है ये विधानसभा चुनाव। और देखना होगा कि जो फैसला लिया है राज ठाकरे ने दो सौ तीस से दो सौ पैंतीस सीटों पर अकेले लड़ने का, उसका फायदा किसको होगा, उसका नुकसान किसको होगा, क्योंकि बेशक अगर एमएनएस जो है ज़्यादा सीटें जीतकर ना भी आ सके, लेकिन एक बड़ा फर्क जो है वो जीत हार का मार्जिन हर एक विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो है यहां पर तय कर सकती है एमएनएस। इसलिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण एमएनएस को माना जा रहा है और इसीलिए अभी उनका सीधे तौर पर चुनौती देना शरद पवार को, उद्धव ठाकरे को, उनके लिए बड़े खतरे की घंटी है। बहरहाल आप कैसे देखते हैं यहां पर AIMIM जाना चाह रही है विपक्ष के साथ और इसलिए जो है वो थोड़ा सा सॉफ्ट उनका नेचर भी यहां पर नजर आ रहा है उद्धव ठाकरे के प्रति। क्या लग रहा है आपको, क्या ये गठबंधन में शामिल हो जाएगी विपक्ष के गठबंधन में AIMIM या फिर नहीं होगी, और क्या इसका आने वाले समय में चुनावी समीकरण क्या देखने को मिलेगा? बहरहाल क्या इस पर आपकी राय है, क्या प्रतिक्रिया, आप जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर करें और बने रहें the news के साथ। धन्यवाद।